आज हम बनाएंगे mithai और एकदम आसान तरीके से बनाएंगे। इसे बनाने के लिए आपको ना चाशनी की ज़रूरत है और ना ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। सबसे आसान रेसिपी है और इसे आप बना के महीनों तक रख के खा सकते हैं और सुपर डुपर हेल्दी भी है, टेस्टी भी है ये recipe।
Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें एक पैन लेना है और पैन में हम डालेंगे मखाने, जिसे लोटस सीड्स भी बोलते हैं। और ये मैंने एक बोल भर के लिया है और ये थोड़े से नरम होते हैं, एकदम सॉफ्ट होते हैं। तो इसे हमें पाउडर बनाना है तो सबसे पहले इसे हमें सेक लेंगे। और ये काफ़ी हेल्थ के लिए अच्छा होता है। अगर आपको बच्चों को भूख नहीं लगती है तो ये वाले जो laddu है ना उन्हें ज़रूर दीजिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी रहता है। बच्चों को, बच्चे के लिए भी अच्छा है, बड़े के लिए भी अच्छा है, हड्डियों के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, मखाने को भून लेना है। इस तरीके से आप दबा के देखेंगे, अगर ईजिली ये टूट जाता है, मतलब पफ हो जाता है, तब आपको गैस बंद कर देना है और उसके बाद थोड़ा सा ठंडा करके इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आसानी से टूट जा रहा है। इसको सेकने में एक से दो मिनट लगेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे सेकिएगा, तेज़ आंच पे मत सेकिएगा। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है चना, और ये भुने चने जो होते हैं ना छिलके वाले, वो चने हैं, उसको मैंने पीस के पाउडर बना लिया है। तो देखिए मैं यहाँ पे डेढ़ कप के करीब भुने चने का पाउडर ले रही हूँ। वैसे तो ये भुना हुआ रहता है, लेकिन आप laddu बनाने से पहले इसे थोड़ा सा सेक लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे आपको कलर चेंज होने तक नहीं भूनना है, इसे एकदम हल्का खुशबू आने तक आपको भूनना है। कलर इसका बिल्कुल भी चेंज मत होने दीजिएगा। लगातार चलाते हुए आपको दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। इससे क्या होगा, आटे में अगर थोड़ी बहुत भी मॉइस्चर होगी तो वो सूख जाएगा और laddu जो है आपका लंबे टाइम तक सही रहेगा। तो यहाँ पर देखिए आटे को मैंने लगभग दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लिया है। और जब इस laddu को बनाते हैं तो मेजरमेंट का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो मैंने यहाँ पर एक बोल मखाना लिया है और उसे भून लिया है। दूसरा स्टेप कि भुने चने का आटा ले लेना है और उसके बाद उसे थोड़ा सा सेक लेना है। एक से दो मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लीजिए। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल देंगे और उसके बाद हमें क्या कर लेना है, जो हमने मखाने सेके थे ना उसे हम, तो यहाँ पर मैंने मखाने को ग्राइंडर जार में डाल दिया। इसी के साथ मैं यहाँ पे चीनी डाल दूँगी, चीनी को भी इसी के साथ पीस लूँगी। और देखिए मखाने एकदम ठंडा हो गया, उसके बाद मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ। और मैंने एक कप भर के चीनी लिया है, पूरा भर के नहीं, ऊपर तक लेवल करके दबा के नहीं लिया है, थोड़ा सा दो से तीन चम्मच कम है उतना मैंने चीनी लिया है। चीनी की क्वांटिटी आप इससे कम कर सकते हैं, लेकिन इसे ज़्यादा मत कीजिएगा, परफेक्ट मेजरमेंट है। आप इसकी जगह बूरा भी ले सकते हैं या फिर मिश्री का पाउडर भी ले सकते हैं, खांड भी ले सकते हैं, जो आपके पास हो वो ले लीजिए। लेकिन सबसे आसान है, चीनी सभी के घर में रहता है। तो मैंने यहाँ पे एक कप पूरा भर के नहीं, थोड़ा सा कम चीनी और मखाने को पीस लिया है। अब इसे हम जो हमने चने का पाउडर भुना था उसमें हम मिला देंगे, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। पहले हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें हम आगे की प्रोसेस करेंगे। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया कीजिए। आप लोग वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ जितना हो सके लाइक कीजिए और इस सिंपल सी रेसिपी को घर पे ट्राई ज़रूर करिए। अगर आप ट्राई करते हैं तो मेरे फ़ोटो भी आप शेयर कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आपको नहीं पसंद तो इलायची को स्किप कर दीजिए। अब इसे हमें क्या करना है, इसमें डालना है घी। तो घी को थोड़ा सा गर्म करके मेल्ट करके लेंगे। तो यहाँ पर जो है हमारा जो चने का आटा है बिल्कुल ठंडा नहीं है, थोड़ा थोड़ा गुनगुना है और जो घी है थोड़ा सा गुनगुना है, पूरा तेज़ गर्म नहीं है लेकिन गुनगुना है। तो मैंने यहाँ पर एक कप जितनी चीनी ली थी उतना ही मैंने पहले घी लिया है और थोड़ा थोड़ा करके घी डालेंगे, एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे। देखिए अच्छे से घी डालने के बाद हमें बाइंडिंग आने तक इसमें घी मिलाना है, एक्स्ट्रा घी नहीं मिलाना। एक कप ही लीजिएगा, आप कटोरी से मेजरमेंट कीजिए। एक कटोरी जो डेढ़ कटोरी है चने का आटा ले लीजिए और उसी कटोरी से आप चीनी ले लीजिए और उसी कटोरी से घी ले लीजिए। अगर आपके पास कप नहीं है तो कोई भी कटोरी कप से मेजरमेंट करके बनाइएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा। और देखिए घी मिक्स करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा जो मिश्रण तैयार हुआ है, लेकिन इसमें थोड़ा सा घी और डालेंगे। तो मैंने जितना घी लिया था सारा ही डाल दिया है। अब इस तरीके का टेक्सचर हो जाएगा जैसे हम laddu आसानी से बना सके। तो आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना हाथों को दबाते हुए। और ये जो मिश्रण है जल्दी से तैयार हो जाता है बनके laddu बनाने के लिए। जब हम हाथों से मिक्स करेंगे तो आपको थोड़ा सा ताकत लगाना पड़ेगा। हाथों में एकदम मसल मसल के इसे गुठलियाँ जो है ना ख़त्म करनी है, फिर उसके laddu बना के तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हाथों में लेंगे तो ये laddu जैसा बनने लगा है। इसका मतलब ये जो है laddu बनाने के लिए हमारा मिश्रण परफेक्ट तैयार हो गया है। तो अब इसके हम laddu बना लेंगे। तो यहाँ पर laddu आपको जितने बड़े छोटे साइज़ के बनाने हैं उस तरीके से आप laddu का शेप दे के बना लीजिए। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे काजू का एक टुकड़ा ली, उसके ऊपर थोड़ा सा चिपका देंगे ताकि देखने में अच्छा लगे। तो इस तरीके से जब आप laddu बनाए उसी टाइम इसमें लगा देंगे तो ये चिपक के रहेगा, नहीं तो निकल जाएगा। तो इस तरीके से हमें laddu बना के तैयार कर लेना है। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लग रही है तो अपने फैमिली फ्रेंड्स से शेयर भी कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं। अपने शहर का नाम, अपने गांव का नाम, सिटी का नाम कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा ताकि मुझे thank you बोलने का मौका मिल सके। तो इस तरीके से हम सारे laddu बना के तैयार कर लेंगे। और ये बस कुछ ही चीज़ों से बन के ये laddu तैयार होती है। जो बच्चों का हाइट नहीं बढ़ता है, वज़न नहीं बढ़ता है, उनके लिए बहुत ही अच्छा है, आप उन्हें खिलाइए। अगर आप इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस करना चाहते हैं तो मिश्री के पाउडर ऐड कीजिए, खांड ऐड कर लीजिए। अगर आपको मीठा इस तरीके से चीनी नहीं ऐड करना है तो थोड़ा सा चेंज करके अपने हिसाब से भी laddu बना सकते हैं।
तो बढ़िया सी laddu हमारी बनके तैयार हो गई है। आप इसे डेढ़ से दो महीने तक इजीली स्टोर करके रख सकते हैं बिना फ्रिज के। तो इस तरीके से जब laddu बनाते हैं तो ज़रूरी नहीं आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत है, बिना फ्रिज के भी बहुत अच्छे तरीके से आप इसे खा सकते हैं। और देखिए जब आप इसे तोड़ेंगे, मैंने इसे बना के हाँ, मतलब आपको तीन चार घंटे बाद का ये है, इस तरीके से laddu को हम जब तोड़ते हैं एकदम सॉफ्ट होता है, मुंह में जाते ही घुल जाता है। आप परफेक्ट मेजरमेंट से बनाएंगे laddu बहुत ही अच्छी बनेगी, तो ट्राई ज़रूर करिए। और तब तक के लिए like, subscribe and share. Bye bye.